आज हम अभिज्ञान शाकुंतलम् का दूसरा अंक प्रारंभ करेंगे। दूसरा अंक में विदूषक नाम का पात्र प्रवेश कर रहा है। विदूषक राजा का या नायक का मित्र होता है और यह नाटक में जो भी नायक होता है वह राजा भी हो सकता है या कोई और उदात्त चरित्र वाला व्यक्ति भी हो सकता है। तो विदूषक जो होता है वह उसका मित्र होता है नायक का और श्रृंगार रस में उसका सहायक होता है। तो ततः प्रविशति विष्णु विदूषक है। उसके बाद में खिन्न मन वाले विदूषक का प्रवेश होता है। विदूषक कह रहा है निश्वास निश्वास एक लंबी सांस छोड़कर विदूषक कह रहा है भोधिष्टम हे दुर्भाग्य, एतस्य मृगयाशीलस्य राज्ञो वयस्य भावेन निर्विष्णु अस्मि। इस मृगयाशील राजा के, मृगया जिसको, मृगया यानी शिकार खेलना शिकार खेलना जिसको पसंद है, जो शिकार खेलने का व्यसनी है, जिसकी आदत में है, उस राजा के वयस्य भाव यानी मित्रता से तो मैं निर्विष्णु यानी दुखी हो गया हूँ। अयम मृगो अयम वराहो अयम शार्दूल है। यह मृग आ गया, यह वराह यानी सुअर आ गया, अयम शार्दूल है यानी यह चीता है। इति इस प्रकार कहते हुए मध्याह्ने अपि ग्रीष्म विरल पादप छायासु, मध्यान्ह में भी यानी कि दोपहरी में भी और अत्यधिक गर्मी में पेड़ों की छाया भी दुर्लभ है। ऐसी ग्रीष्म ऋतु में वन राजिषु हिंड हिंड्यते अटवितो अटवी, एक वन से दूसरे वन में हम घूमते रहते हैं, भागते रहते हैं। ये मृग आ गया, ये वराह आ गया, ये चीता आ गया, तो उनको मारने के लिए इधर उधर भागते रहते हैं दोपहरी तक। पत्र संकर काशायणी कटूनी गिरी नदी जलानी पियंते, और पत्तों के विभिन्न प्रकार के पत्र संकर काशायणी यानी कि विभिन्न प्रकार के पत्ते पानी में गिरने से कसायला हो गया है और कटुनी कड़वा हो गया है। ऐसा गिरी नदी, नदियों के जल को ही पियंते पीना पड़ता है। अनियत वेलम शूल मांस भूयशा आहारो भुज्यते। अनियत वेलम यानी कि जिसकी कोई निश्चित समय नहीं है, ऐसा शूल्य मांसी जिसमें अत्यधिक होता है। शूल्य मांस भूयिष्ठ यानी कि शूल्य मांस यानी कि जो भी शिकार वह करते थे जिस भी मृग का या सुअर का, उसी को अग्नि में जलाकर खाना। तो उसको कैसे जलाएँगे अग्नि में? उसके बीच में से एक तीखा भाला घुसाकर उसको अग्नि पर सेक लेते थे। तो ऐसा शूल्य मांस उसको कहा गया है। तो उसको वही आहार जिसमें अत्यधिक होता है और जिसका भी कोई निश्चित समय नहीं होता, कोई मृग मर गया है, शिकार में आ गया है तो खा लिया, नहीं तो भूखे ही घूम रहे हैं, ऐसा आहार खाना पड़ता है। तुर्ग अनुधावन कंडी संदेह रात्रावपि निकामम शयितव्यम नास्ति। और तुरग अनुधावन, घोड़ों के पीछे दौड़ने से कंडित संदेह संधियाँ ढीली पड़ गई हैं, मतलब कि हड्डियों के जोड़ हिल गए हैं, ऐसी स्थिति में रात्रावपि निकामम शयितव्यम नास्ति, रात्रि में भी हम अच्छी प्रकार से सो नहीं पाते, इतने थक जाते हैं, हड्डियों के बंधन ढीले पड़ जाते हैं, तो रात्रि में भी ढंग से सो नहीं पाते हैं, इतने थक जाते हैं। ततो महति एव प्रत्यूषे दास्यापुत्रैः शकुनि लुब्धकै वन ग्रहण कोलाहलेन प्रतिबोधितो अस्मि। ततो उसके बाद महत्येव अत्यधिक प्रत्यूषे सुबह ही, अत्यधिक सुबह यानी कि बहुत सवेरे, सूरज उगने से भी पहले, प्रत्यूषे उषा से भी पहले, मतलब सूरज की पहली किरण आए उससे भी पहले, दास्या पुत्र, दास्या पुत्र एक प्रकार की गाली है, नीच व्यक्तियों के लिए दी जाती है। उन उन दास्या पुत्र, दासी पुत्र शकुनी यानी कि बहेलियों के द्वारा लुब्धकई वन ग्रहण कोलाहल, शकु बहेलियों के द्वारा वन ग्रहण कोलाहलेन, वन को घेर लेने के कोलाहल से प्रतिबोधित अस्मि, जगा दिया जाता हूँ। जो जंगल के निवासी होते हैं, आदिवासी होते हैं, वे राजा का शिकार में मदद करते हैं। राजा की शिकार में मदद करते हैं मतलब कि वे वन के चारों तरफ घेरा बना लेते हैं और सारे जानवरों को बीच में इकट्ठा कर लेते हैं, तो राजा को शिकार करने में आसानी हो जाती है। तो ऐसा उन वन में रहने वाले लोगों के वन को घेर लेने के कोलाहल से मैं बहुत जल्दी ही जगा दिया जाता हूँ। यत इदानीम अपि पीड़ा न निष्क्रामति, यह पीड़ा तो निकल ही नहीं रही थी। यह पीड़ा थी मेरी कि वन में घूम रहा हूँ या अच्छा भोजन नहीं मिल रहा, अच्छा पानी नहीं मिल रहा, आराम नहीं मिल रहा, यह तो एक पीड़ा खत्म हो ही नहीं रही थी। ततो गंडस्य उपरि पिटकय संव्रत है, वहीं पर गंडस्य ऊपरी यानी फोड़े के ऊपर, फोड़ा जो हमारे शरीर पे कहीं हो जाता है वहाँ पर पिटका संव्रत है, पिटका यानी छोटी फुंसी, फोड़े के ऊपर एक छोटी फुंसी हो गई है। इसको हम अंडरलाइन कर सकते हैं, जो कि सूक्ति व्याख्या में पूछा जाता है। यह एक सूक्ति है, यहाँ पर सूक्ति का प्रयोग किया गया है। तो वहाँ पर भी फोड़े के ऊपर एक छोटी फुंसी हो गई है। वह क्या हो गई है कि यह किल अस्मासु अस्मासु अहीनेषु तत्र भवतो मृगानुसारे मृगानुसारेण आश्रम पदम प्रविष्टस्य तापस कन्यका शकुंतला मम अंध्यतया दर्शितः। कि मेरे दुर्भाग्य से हम यह किल अस्मासु हीनेषु यानी हमसे अलग हुए, तत्र भवतो वे राजा मृगानुसारेण मृग का पीछा करते हुए आश्रम पद में प्रविष्ट है, प्रवेश कर गए और तापस कन्या शकुंतला मम अंधतया मेरे दुर्भाग्य से तापस कन्या शकुंतला को देख लिया। यह उसका फोड़े के ऊपर फुंसी का दुख है कि जंगल में घूम रहे थे और मेरे दुर्भाग्य से तापस कन्या शकुंतला के उनको दर्शन हो गए। सांप्रतम उसके बाद से तो नगर गमनाय मन है कथमपि न करोति, तब से ही नगर जाने का मन किसी भी प्रकार से उनका नहीं कर रहा है। उसके बाद शकुंतला के दर्शन होने के बाद में वह किसी भी प्रकार से उनका मन ही नहीं कर रहा कि नगर में वापस लौट जाएं। अद्यापि आज भी तस्य तामेव चिंतयो अक्षणोः प्रभातम आसीत, आज भी उनकी उसी के बारे में सोचते हुए आंखों में ही प्रभात हो गई। मतलब पूरे टाइम शकुंतला के बारे में ही सोचते रहे पूरी रात और आंखों में ही सुबह हो गई, मतलब ऐसे ही बिना सोए ही सुबह हो गई। का गति, क्या किया जा सकता है। यावदत्तम कृताचार परिक्रमं पश्यामि, देखता हूँ कि चलकर देखता हूँ कि उन्होंने सुबह का सारा व्यवहार कर लिया है या नहीं। इति परिक्रम्य अवलोक्य च, इस प्रकार घूमकर देखता है। एष बाणासन हस्ताभिः यवनिभिः वन पुष्प मालाधारिणीभिः परिव्रत इत एव आगच्छति प्रिय वयस्य, कि ये प्रिय मित्र बाण सन हस्ताभिः हाथों में बाण धनुष धारण करने वाली यवनी और वन पुष्प मालाओं को धारण करने वाली यवनी स्त्रियों से घिरे हुए इधर ही आ रहे हैं प्रिय मित्र। राजा के लिए कहा है कि राजा इधर ही आ रहे हैं और वह कैस किस प्रकार से आ रहे हैं, बाणों को बाण धनुष हाथ में रखने वाली यवनी स्त्रियों से घिरे हुए पुष्पमालाओं को धारण करने वाली यवनी स्त्रियों से घिरे हुए इधर ही आ रहे हैं। भवतु ठीक है। अंग भंग विकल एव भूत्वा स्थास्यामि यद्येव अहमपि नाम विश्रामं लभ्ये लभे। ठीक है, मैं अंग भंग विकल करके इस प्रकार से बैठ जाता हूँ। यदि एवं अपि नाम विश्रामम लभे, अगर इस प्रकार ही मुझे थोड़ा विश्राम मिल जाए तो।
इति दंड काष्ठम अवलंब्य स्थित है। इस प्रकार लकड़ी के डंडे का आलंबन लेकर बैठ जाता है। ततः प्रविशति यथा निर्दिष्ट परिवारो राजा। उसके बाद में प्रवेश करता है राजा उसी प्रकार के व्यापार का, उसी प्रकार के परिवार के साथ में। ततः प्रविशति यथा निर्दिष्ट परिवारो राजा। उसके बाद में राजा का प्रवेश होता है उसी परिजनों के, निर्दिष्ट किए हुए परिजनों के साथ में। राजा कहता है आत्मगता, अपने मन में ही कह रहा है अभी तो वह, कामम प्रिया न सुलभा मन है तो तद भाव दर्शनाश्वासी अकृतार्थे अपि मनसिजे रतिम उभय प्रार्थना कुरुते। कामम यानी भले ही, प्रिया न सुलभा, प्रिया मुझे सुलभ नहीं है। शकुंतला के लिए कह रहे हैं कि भले ही शकुंतला मुझे सुलभ नहीं है, मैं उससे आसानी से मिल नहीं सकता हूँ। मन है तो तद भाव दर्शन दर्शन आश्वस्ती, लेकिन मेरा मन उसके भावों के दर्शन से आश्वस्त है। उसके जो भाव देखे थे मैंने, हाव भाव, उसके भावों को देखकर मेरा जो मन है वह आश्वस्त है। अकृतार्थे अपि मनसीजे, कि मनसीज यानी काम, कामदेव के अकृतार्थे अपि असफल होने पर भी, कामदेव के असफल होने पर भी, असफल होने के का मतलब है कि दोनों में अभी तक किसी प्रकार का प्रेम आग्रह या किसी प्रकार की बातचीत नहीं हुई है, केवल हाव भाव से ही वह ऐसे समझ रहा है राजा। तो कामदेव के असफल होने पर भी रतिम उभय प्रार्थना कुरुते, दोनों की जो प्रार्थना है वह उभय प्रार्थना, दोनों की प्रार्थना यानी कि दोनों का जो अभिलाषा है, उत्कंठा है, वह रतिम कुरुते, वह प्रेम को उत्पन्न करती है, अनुराग को उत्पन्न कर रही है। वह राजा जो कह, कहना चाह रहे हैं इस श्लोक में, वो ये कहना चाह रहे हैं कि भले ही शकुंतला से मेरी कोई डायरेक्ट बात नहीं हुई, लेकिन फिर भी उसके हाव भाव से यही लगता है कि वह भी मुझसे प्रेम करती है। तो इस प्रकार हम दोनों के जो हाव भाव हैं उस उससे परस्पर प्रेम उत्पन्न होता है। इसके बाद में राजा कहता है, सो मन में ही सोच रहा है, वह कह नहीं रहा किसी से। उसके बाद में सोचता है, स्निग्धम वीक्षितम अन्यतो अपि, स्निग्धम वीक्षितो अन्यतो अपि नयने यत् प्रेरयन्ता तया यातं यच्च नितंबयो गुरुतया मंदम विलासाद इव मा गा इति उपरुद्धया यद्यपि सा सासूयम् उक्ता सखी सर्वं तत् किल मत्परायणो मत्परायणम् अहो कामी स्वतां पश्यति। कि स्निग्धम वीक्षितम अन्यतो अपि, अन्य दूसरी तरफ देखते हुए भी, नए नए यत प्रेरयंता तया, उसके द्वारा। दूसरी ओर मतलब कि अन्य तो यानी कि वृक्ष लता आदि की तरफ देखते हुए भी उसकी जो दृष्टि दूसरी ओर देख रही थी, फिर भी उसकी जो दृष्टि थी प्रेम पूर्वक मेरे तरफ गिर जाती थी। स्निग्धम यानी प्रेम। और यातम चली थी, यच्च नितंबयो गुरुतया, अपने नितंबों के भारीपन के कारण जो मंदम विलासादेव धीरे धीरे और विलास पूर्वक चली थी। माँ गा मत जाओ इति उपरुद्धया, इस प्रकार रुक रोक लेने पर यद्यपि सा सासुयम उक्ता सखी, ईर्ष्या के साथ अपनी सखी से बात की थी, जिसने अपनी सखी को ईर्ष्या के साथ जवाब दिया था। जब इस सखी ने रोका माँ गा मत जाओ ऐसा कहा, तब ईर्ष्या के साथ उससे बात की। सर्वम तत्किल मत परायणो, यह सब कुछ मेरे लिए ही था। अहो कामी स्वताम पश्यति, कामी व्यक्ति जो है वह सब जगह अपने आप को ही देखता है, मतलब कि जिसको जिस चीज़ की इच्छा होती है वह उसकी सारी चेष्टाओं को अपने लिए ही समझने लगता है। तो राजा भी यहाँ पर शकुंतला की जितनी भी चेष्टाएं उसने नोटिस करी थी, उन सारी चेष्टाओं को वह यही समझ रहा है कि यह उसने शकुंतला ने मेरे लिए ही की थी। इस प्रकार सोचता हुआ राजा मंच पर प्रवेश करता है। अभी राजा और विदूषक का वार्तालाप शुरू नहीं हुआ है, केवल विदूषक ने एक सूचना दी है कि राजा प्रवेश कर रहा है और राजा उस उसी प्रकार के वातावरण के साथ में मंच पर प्रवेश भी कर रहा है। ये दो श्लोकों में राजा ने अपने मनोभाव प्रकट किए हैं और इसके आगे हम पढ़ेंगे राजा और विदूषक का जब संवाद शुरू होगा वो हम अगले व्याख्यान में पढ़ेंगे।